हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? Myself Tarachand, team math CLC Sikar. So आप लोगों की जो डीटीएस चल रही है, ठीक है, उसका 36 नंबर पेपर का सॉल्यूशन देखते हैं आज हम लोग, ठीक है। I hope आप सबका पेपर काफ़ी अच्छा हुआ होगा, और अगर आपके जो भी डाउट्स रहे हुए हैं उन डाउट्स को हम लोग uh, देखते हैं यहाँ पर, ठीक है, सारे क्वेश्चंस को, तो आप लोग अपने डाउट्स को आराम से यहाँ से क्लियर कर सकते हैं। सो, चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले क्वेश्चन नंबर वन क्या है, देखिए हमारा limit n tending to infinity n की power this into this will be equal to, ठीक है ना, ये किसके बराबर होगा। तो चलिए देखते हैं, देखिए क्या है। आ, सबसे पहले तो देखिए जब भी लिमिट का क्वेश्चन आता है हमारा इंटीग्रेशन के अंदर, और वैसे चलिए हमें पता भी नहीं चलेगा कि इंटीग्रेशन क्या है, जब भी limit n tending to infinity आता है तो आपका डेफिनेट इंटीग्रेशन के थ्रू जनरली क्वेश्चन सॉल्व होता है। तो सो चलिए हम लोग देखते हैं यहाँ पर कि ये क्वेश्चन हमारा किस तरीके से सॉल्व होगा। तो इसमें देखिए आपको क्या दिया, limit n tending to infinity this. तो सबसे पहले तो इसको y मान लेते हैं पूरे एक्सप्रेशन को, और इसमें दोनों साइड लॉग लेते हैं, तो देखिए कितना आएगा, ln ऑफ y बराबर, इसमें लॉग लेंगे तो ये बाहर आ जाएगा, so there will be equal to minus one by two into one plus one by n, और साथ में आ जाएगा हमारा एल एन ऑफ एन, ठीक है। साथ में इसके अंदर जब लॉग लेंगे तो यहाँ से क्या आएगा बच्चों, वन बाई एन स्क्वायर बाहर आ जाएगा, और साथ में हमारे पास में क्या बन जाएगा, log one two square three cube and so on. इसमें लॉग की प्रॉपर्टी लगा दें तो ये बनेगा हमारा one into log one plus two into log two plus three into log three and so on. इस तरीके से आपका एक्सप्रेशन चलेगा एन इंटू लॉग एन, ठीक है। और जो आपकी पावर थी वो पूरी की पावर, पूरी पावर कहाँ पे आ गई आपकी, बाहर आ गई, ठीक है। अब देखिए इसको हम समीशन के फॉर्मेट में लिख सकते हैं, जो अंदर वाला जो पार्ट है, और देखिए उसको क्या लिखेंगे, तो अपना एक वन बाई एन जो है वो तो बाहर है, ठीक है, और एक वन बाई एन को इसके साथ में ले लें, ठीक है, तो ये तो बन जाएगा आपका आर, या एक बार इसको एन स्क्वायर ही रखें, ठीक है, तो ये है आपका sigma r into L N of r, r बराबर वन से लेकर के एन तक, ऐसा ही है। अब हमारा मोटिव क्या होता है यहाँ पर, जब भी डेफिनेट इंटीग्रेशन में आता है तो हम इसको आर बाई एन के फॉर्मेट में लिखना चाहते हैं। तो देखिए इस सिर्फ इसी पार्ट को अगर मैं कन्वर्ट करूं थोड़ा सा आर बाई एन के फॉर्मेट में, तो देखिए कैसे करेंगे, एक एन को अंदर ले आए तो देखो एक वन बाई एन तो बाहर रह जाएगा, और अंदर बन जाएगा आपका सिग्मा के अंदर आर बाई एन, लेकिन लॉग के अंदर आर ही दे रहा है, तो हम एक काम करते हैं, लॉग वाली जो टर्म है ना उसके अंदर आर बाई एन कर देते हैं, तो ये इसका मतलब क्या होगा, log r minus log n, ठीक है, और साथ में इसके अंदर एक लॉग एन हम क्या कर देते हैं, ऐड कर देते हैं, ताकि ये इसके बराबर हो जाए, ठीक है ना। ये सिंप्लीफाई होकर के आपका कितना आ जाएगा, वापस उतना ही आ जाएगा, ठीक है ना, r by n log r minus log n plus n, ताकि मेरे ये जो फॉर्मेट है ना ये भी आर बाई एन के फॉर्मेट में बन जाए, और लॉग एन तो क्योंकि मेरा क्या होगा, कांस्टेंट होगा, ठीक है, और आर कहाँ से कहाँ है, वो वन से लेकर के एन तक है मेरा, ठीक है, अब इसको देखिए हम इंटीग्रेशन में कन्वर्ट कर सकते हैं। वन अपॉन एन तो बन जाएगा मेरा डी एक्स, ठीक है, ये कितना बन जाएगा x into L N x, और साथ में कितना बनेगा plus x into R by N बाहर है जो अंदर भी मल्टीप्लाई हो जाएगा, x into log एन, और इसको कहां से कहां इंटीग्रेट करना है हमें जीरो से लेके वन तक। ठीक है, पहले वाली जो टर्म है वो सीधी सिंप्लीफाई हो जाएगी, उसमें आपको कुछ करने की जरूरत नहीं, बस आपको इसको सिंप्लीफाई करना है। ठीक है, तो इसी टर्म को आगे देखते देखिए इसका इंटीग्रेशन x log x का इंटीग्रेशन कैसे करेंगे, एक्स को मानेंगे फर्स्ट फंक्शन और log x को क्या, आ, इसको मानेंगे सेकेंड फंक्शन और इसको मानेंगे फर्स्ट फंक्शन। तो देखिए बच्चों क्या हो जाएगा, x का इंटीग्रेशन होगा x square by two into L N x minus L N x का differentiation one by x into x square by two, तो एक x cut जाएगा और यहां से आएगा आपका x square by four plus यहां पर x square by two, x square by two into L N of n, ठीक है ना, ऐसा आ जाएगा हमारे सामने। ठीक है, अच्छा अब देखते हैं इसके अंदर आगे कि इसके अंदर जब लिमिट पुट करेंगे तो कितना आएगा, तो इसमें लिमिट पुट कर देते हैं। देखो बच्चों जीरो से लेकर के वन तक, तो जीरो से लेकर वन तक जब इसमें लिमिट पुट करेंगे तो हमें क्या मिलने वाला है, देखो इसमें वन पुट करेंगे तो ये जीरो हो जाएगा। ठीक है, यहाँ से कितना आएगा हमारा माइनस वन बाई फोर, और यहाँ से कितना आएगा बच्चों one by two into L N N, one by two into log n. जब जीरो पुट करेंगे तो एक्स स्क्वायर है जीरो हो जाएगा, ये भी जीरो हो जाएगा, ये भी जीरो हो जाएगा, तो सारी टर्म्स जीरो हो गई। प्लस देखिए उधर आपके पास में क्या है, उधर है आपके पास में minus one by two into log n, और साथ में कितना है minus one by two n into log n. अच्छा, इसके ऊपर अभी भी लिमिट लगी हुई है आपकी, limit n tending to infinity, इसका तो काम खत्म हो गया आगे वाले का तो, बट इस पर अभी भी लिमिट लगी हुई है आपकी। ठीक है, लेकिन उसके पहले देखिए ये वाला जो पार्ट है ना, ये पार्ट इससे कैंसिल आउट हो जाएगा। ठीक है, और अब इसके अंदर लिमिट अप्लाई करेंगे, ठीक है, तो इसकी जो लिमिट होगी वो कितनी होगी, वो जीरो हो जाएगी। क्यों? क्योंकि देखिए ऊपर लॉग और नीचे लीनियर, और लॉग हमेशा लीनियर से कम होता है, तो इनफाइनाइट के केस में जीरो आ जाएगा और माइनस वन बाई फोर। तो ऑल ओवर आपके पास में क्या आ गया, पूरा सिंप्लीफाई करने के बाद में लॉग y की वैल्यू आ गई माइनस वन बाई फोर, तो y कितना आ जाएगा e to the power minus one by four, और ये आपका क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन है आपका, पहला ऑप्शन आपका यहाँ पर क्या होगा, सही होगा। ठीक है, तो देखिए बच्चों एक काफी अच्छा क्वेश्चन था आपका, जिसके अंदर हम इंटीग्रेशन का यूज करते हैं लिमिट वाले क्वेश्चनों के अंदर, उससे रिलेटेड। ठीक है, तो आगे बात करते हैं, चलिए बच्चों क्वेश्चन नंबर टू, और क्वेश्चन नंबर टू के बारे में देखिए क्या है। क्वेश्चन नंबर टू के अंदर आपसे पूछा है कि इससे एरिया बाउंडेड कितना होगा। सो चलिए बात करते हैं, देखिए कितना आ रहा है। देखिए minimum of these two functions, इन दोनों का मिनिमम लेना है हमें, तो सबसे पहले हम इन दोनों का ग्राफ बनाते हैं और साथ में किसके साथ में आपको बाउंडेड निकालना है, एक्स एक्सिस के साथ में। तो देखिए y बराबर x प्लस वन हमारे पास में क्या होगी, y बराबर x plus one, positive slope positive intercept, एक ऐसी लाइन होगी।
और रूट वन माइनस एक्स को अगर देखें, थोड़ा सा स्क्वायरिंग कर लें तो y square equal to one minus x, तो ये आपके पास में पैराबोला होगा कौन सा, y square equal to one minus x. अगर y को जीरो पुट करते हैं तो x one आएगा, मीन्स यहाँ से पास करेगा, और x को अगर जीरो पुट करते हैं तो y की वैल्यू वन आएगी, मीन्स इसी पॉइंट से पास करेगा आपका पैराबोला। और कौन सा पैराबोला होगा, इस टाइप वाला। आपको इन दोनों से बाउंडेड एरिया चाहिए, मीन्स आपको ये वाला एरिया फाइंड आउट करना है एक्स एक्सिस के साथ में। तो ये एरिया देखिए बच्चों आप बहुत आराम से निकाल सकते हो, इसके कोऑर्डिनेट्स आपको पता है, that means ये वन होगा और ये भी वन होगा। तो सबसे पहले तो उस ट्राइंगल का एरिया आ जाएगा आपके पास में। टोटल एरिया की बात करें तो one by two into one into one, ये तो इस ट्राइंगल का एरिया हो गया बच्चों यहाँ से लेके यहाँ तक। फिर वन से जीरो से लेके वन तक आपको इंटीग्रेट करना है किसको, इस इक्वेशन को, और ये इक्वेशन क्या है हमारी, root over one minus x into d x. इसका इंटीग्रेशन हम बहुत आराम से कर सकते हैं, that is one by two plus इसका इंटीग्रेशन कितना होगा, इसका इंटीग्रेशन होगा वन माइनस एक्स की power three by two divide by minus three by two. Minus sign क्यों आया, क्योंकि माइनस एक्स की वजह से। कितना आएगा बच्चों, आगे देखो, इसके अंदर वैल्यू पुट करेंगे कहाँ से कहाँ तक, जीरो से लेकर के वन तक। तो वन पुट करेंगे तो जीरो हो जाएगा, फिर minus minus plus two by three, और जब जीरो पुट करेंगे तो कितना हो जाएगा वन, तो two by three into one. So LCM लेंगे, एलसीएम आएगा सिक्स, टू से डिवाइड किया थ्री टाइम, थ्री से डिवाइड किया two, two into two four, तो फाइनली हमारा आंसर आ गया सेवन बाई सिक्स। ठीक है, तो ये तो सिंपल क्वेश्चन था, आपका जो फोर्थ ऑप्शन है वो क्या होगा यहाँ पर सही होगा। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं question number three. Question number three क्या है देखिए हमारा, क्वेश्चन नंबर थ्री के अंदर आपको इसको इंटीग्रेट करना है। तो देखिए बच्चों, जब भी आपके सामने ई दिखाई दे जाए तो एक ही चीज दिखनी चाहिए आपके, जैसे अर्जुन को मछली की आंख दिखाई देती थी, वैसे आपको जैसे ई दिखाई दे जाए तो E x f x plus f dash x दिखाई देना चाहिए। कैसे दिखाई देगा, करते हैं ट्राई। रूट ई एक्स को क्या लिख सकते हैं, ई एक्स की power one by two into एक यहां से कट जाएगा, that is root sine x, और साथ में कितना है cos x divide by root sine x, और साथ में कितना है डी एक्स। इसको इंटीग्रेट करना है कहां से कहां तक, जीरो से पाई बाई टू तक। तो देखिए बच्चों, पावर पे पावर होता है तो मल्टीप्लाई हो जाता है, तो e to the power x by two, और क्योंकि हमें e की पावर x ही चाहिए तो सबसे पहले हम x बाई टू को क्या सब्सटीट्यूट किया, t सब्सटीट्यूट किया। तो dx कितना हो गया बच्चों, टू डी टी, और टू डी टी देखिए जब इसमें पुट करेंगे तो ये तो बन जाएगा टू, लिमिट हो जाएगी हमारी, x को जीरो करेंगे तो zero, pi by two put करेंगे तो pi by four into e की पावर t।
रूट एक्स को पुट कर दिया टी, एक्स हो जाएगा टू टी, एक्स बराबर two t, so sine two t plus ये बन जाएगा कॉस टू टी, इसको ऊपर नीचे टू से मल्टीप्लाई कर दो, two into root sine two t. तो देखिए अगर मैं इसको एफ लेता हूं तो ये एफ डैश आ जाएगा सीधा, और अगर ये एफ और एफ डैश है तो इसका जो इंटीग्रेशन होगा वो कितना आ जाएगा बच्चों, इसके बाद में यहाँ पर अगर ऊपर लिखे हम, ठीक है, तो ये बनेगा आपका टू टाइम ई की power t into function that is root over sine two t. इसमें वैल्यूज पुट कर दीजिए कहां से कहां तक, जीरो से लेके पाई बाई फोर तक। देखिए बच्चों जब पाई बाई फोर पुट करेंगे तो ये बनेगा two into e to the power pi by four into sine pi by two that is one, और जीरो पुट करेंगे तो साइन की वजह से जीरो हो जाएगा। तो यही आपका क्या हो गया बच्चों, आंसर। और ऐसा कौन सा ऑप्शन है, ऐसा है आपका पहला ऑप्शन, पाई बाई टू की पावर वन बाई टू कितना हो जाएगा, पाई बाई फोर। ठीक है, तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर थ्री। ठीक है, चलिए आगे बात करें question number four. Question number four में क्या है देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर के अंदर हमें इसको इंटीग्रेट करना है। देखिए जो क्वेश्चन जितना भयंकर दिखाई दे वो उतना ही इजी होता है, दिमाग में रखिए हमेशा। क्या इजी होगा उसके अंदर, थोड़ा बस उसको ध्यान से देखना है हमें। देखिए sine x plus sine fifteen x, sine three x plus sine thirteen x, दोनों में सेम एंगल बन रहा है। Sine C plus sine D का फॉर्मूला लगा दो बच्चों, two time sine A plus B by two eight x into cos x minus fifteen fourteen by two that is seven x. तीन और तेरह में लग जाएगा तो ये बन जाएगा टू साइन एट एक्स वापिस, और यहाँ पर आएगा कॉस तीन और तेरह दस, दस बटे दो पाँच, फाइव एक्स, और ऐसे चलता रहेगा लास्ट तक। टोटल कितने आठ टर्म है, टोटल चार पेयर बनेंगे ऐसे। डिवाइड बाई यहाँ पर कॉस का फॉर्मूला लग जाएगा बच्चों, two time cos eight x, बस यहाँ कॉस आ जाएगा, यहाँ सेम रहेगा cos seven x plus two time cos eight x into cos five x. मतलब पहले वाली टर्म तो सेम बन रही है सब में, और दूसरे वाली टर्म ऊपर नीचे सेम बन रही है, तो ऊपर से two sine eight x common आ जाएगा और नीचे से two cos eight x common आ जाएगा। तो जो ब्रैकेट्स बनेंगे आपके सामने ऊपर और नीचे, ठीक है, यहाँ पर और यहाँ पर, वो बिल्कुल सेम होंगे, ठीक है, बिल्कुल सेम होंगे। तो इससे ये क्या हो जाएगा, कट जाएगा, और कट जाएगा तो आपका टू से टू भी कट गया, टेन एट एक्स। देखिए बच्चों इसका इंटीग्रेशन पूछा है आपसे, बच्चों वाला क्वेश्चन पूछा है आपसे, बस थोड़ा सा सोचना था। इसको इंटीग्रेशन कैसे करेंगे, लॉग सेग एक्स इसका फॉर्मूला होता है, लॉग सेग एट एक्स, और एट है तो एट से डिवाइड हो जाएगा प्लस सी। ऐसा कौन सा ऑप्शन है बच्चों, पहले वाला, तो ये ऑप्शन आपका क्या हो गया, सही। ठीक है, चलें आगे, चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर पांच। क्वेश्चन नंबर पांच क्या है हमारा, क्वेश्चन नंबर फाइव में हमें पूछा गया है कि इसको इंटीग्रेट कीजिए। देखिए जब भी दो इंटीग्रेशन एक साथ आ जाए तो हमेशा एक दूसरे के अंदर कन्वर्ट होगा हमेशा, ठीक है। अगर डिफिकल्ट लग रहा हो तो एक इंटीग्रेशन दूसरे में कन्वर्ट हो जाएगा। इसको t मानते हैं, देखो बच्चों पूरे पार्ट को, ठीक है, इसको t मानते हैं। देखिए कितना आ रहा है, sine inverse log two x minus one को t माना, ठीक है, sine inverse log two x minus two पूरे को क्या मान लिया, t। तो log two x minus two कितना हो गया बच्चों, साइन t। तो x minus two कितना हो जाएगा बच्चों, टू की पावर साइन t, और dx कितना हो जाएगा बच्चों, dx हो जाएगा इसका डिफ्रेंशिएशन that is to की पावर साइन t, और साइन t का differentiation cos t into d t, और टू का डिफ्रेंशिएशन हो गया बच्चों जीरो। तो देखो ये इंटीग्रेशन किस में आ गया, ये इंटीग्रेशन आ गया, लिमिट को कन्वर्ट करो, x पाई बाई टू जब होगा तो देखो बच्चों x पाई बाई टू होगा तो pi by two five five by two minus two that is one by two और that is minus one, और ये माइनस वन कब होता है साइन इनवर्स के अंदर, जब ये माइनस पाई बाई टू होगा। ऐसे ही फोर पर ही आएगा आपका पाई बाई टू बच्चों, और ऊपर आ जाएगा आपका t, इसको t माना था, साथ में आएगा टू टाइम टू नहीं टू की पावर साइन t और साथ में cos t into d t. इसको इंटीग्रेट कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। कैसे, first function into second function. Integration किया, t का इंटीग्रेशन क्या होगा बच्चों, टी का तो करना नहीं, इसका करना है, ठीक है ना, two sine t cos t d t. तो टू साइन टी को क्या मान लिया, साइन टी को मान लिया क्या, अल्फा, टू साइन टी को, साइन टी को अल्फा मान लिया, तो cos t into d t कितना हो गया, डी अल्फा। तो इसका इंटीग्रेशन क्या हो गया बच्चों, वापिस टी इंटू टू की पावर साइन टी और साथ में कितना आ जाएगा बच्चों, एल एन टू, ठीक है, क्योंकि टू की पावर एक्स का इंटीग्रेशन करना है तो अच्छा यहाँ नहीं आएगा, डिवाइड में आएगा ना, डिवाइड बाई एल एन टू, ठीक है ना, यहाँ पर नहीं होगा। साथ में कितना आएगा बच्चों, माइनस, आगे वाले को किया, टी का डिफ्रेंशिएशन हो गया वन, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका, अच्छा लॉग का बेस कितना है टू, हाँ ठीक है, तो ये कितना हो गया टू की पावर साइन टी, टी का डिफ्रेंशिएशन वन और डिवाइड बाई इनटू, अच्छा हमने कुछ गड़बड़ की है क्या, बिल्कुल, इसका जब डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो साथ में यहाँ पर लॉग टू भी तो आएगा बच्चों, ठीक है ना, टू की power sine t cos t into log two, तो लॉग टू से लॉग टू कट जाएगा वापस, ठीक है, यहाँ पर नहीं आएगा, ठीक है ना, यहाँ लॉग टू है तो उससे वो कट जाएगा, टू की power minus sine t into d t, तो देखिए इससे ये भी कट जाएगा, कौन सा, ये जो पहले दिया हुआ कि वो प्लस में और ये माइनस में, इसमें वैल्यू पुट कर दो बच्चों, कहाँ से कहाँ तक, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, तो पाई बाई टू पुट करेंगे तो देखिए कितना आया, कितना आएगा बच्चों, pi by two into two that is two pi minus of minus that is plus pi by two by two. ठीक है, इसको सॉल्व कीजिए, देखिए कितना आ रहा है। तो यहाँ से कितना आएगा, पाई बाई फोर, उधर टू, तो four plus one that will be equal to five pi by four. और फाइव पाई बाई फोर आपका कौन सा ऑप्शन है, थर्ड ऑप्शन, जो कि सही होगा। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है हमारा। क्वेश्चन नंबर सिक्स में देखिए हमें दिया है कि इसको इंटीग्रेट कीजिए। इंटीग्रेशन नहीं पूछा यहाँ पर, यहाँ पर कुछ और क्वेश्चन है, कोई बात नहीं, कुछ भी पूछा जाए हम तो हम हैं, हम तो कर देंगे। कैसे करेंगे, पहले तो देखो बच्चों इसको सिंप्लीफाई कर लो, log x plus one root x plus one, तो पावर बाहर आ जाएगी, पावर बाहर आएगी तो ये बचेगा सिर्फ वन बाई टू नीचे वाला, log x plus one और यहाँ पर भी x plus one, तो ये क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। ऊपर है three by two x plus two by two लिख दो इसको, तो टू से टू कट जाएगा, ये आ गया थ्री एक्स प्लस टू। ठीक है, थ्री एक्स प्लस टू, इसको इंटीग्रेशन करके लिमिट पुट कर दीजिए। इंटीग्रेशन करेंगे तो आएगा eight t cube by three, तो ये आएगा eight x cube by three. यहाँ पुट करेंगे तो ये कितना आएगा बच्चों, ट्वेंटी एट एक्स स्क्वायर, तो ये बनेगा fourteen x square by three, और ये कितना बचेगा बच्चों, फोर एक्स। ये तो जब x put करेंगे, अब जैसे माइनस वन पुट करेंगे तो माइनस माइनस ये हो जाएगा बच्चों प्लस एट बाई थ्री, ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस फोर्टीन बाई थ्री, और ये वापस बन जाएगा बच्चों प्लस फोर, और बराबर में कितना है तीन एक्स प्लस दो, कितना आ रहा है eight x cube by three plus fourteen x square by three, four x उधर थ्री एक्स इधर आकर के बन गया x, eight by three minus fourteen by three कितना होगा बच्चों, minus six by three that is minus two plus four that is two, two से टू कट गया तो ये पूरा नंबर इससे कट जाएगा, बराबर जीरो। आपसे पूछा है कि इसके कितने number of values of x satisfying this equation, कितने रूट्स होंगे। तो देखिए ये क्यूबिक इक्वेशन है तो लेकिन x common आ रहा है तो एक रूट तो x होगा। एलसीएम ले लिया बाकी पार्ट पे तो ये बनेगा eight x square plus fourteen x plus three बराबर जीरो। तो इसके रूट्स की बात करें तो एक रूट तो इसका जीरो होगा बच्चों, एक तो ये x बराबर जीरो से पास करेगा, x बराबर माइनस वन अगर इसमें पुट करें तो कितना आएगा बच्चों, एट प्लस थ्री, और यहाँ पर माइनस तो माइनस वन पर भी ये प्लस में आएगा और यहाँ से पास कर रहा है that means minus one पर ये वापस ऊपर जाएगा, ठीक है। और इसके बीच का कोई नंबर पुट करो तो ये नीचे भी आएगा, इसका मतलब ये हो गया कि इसका ग्राफ कुछ ऐसा बनेगा बच्चों, ठीक है, अब आपसे क्या बोला गया कि इसके कितने रियल रूट्स होंगे, तो देखो बच्चों अभी तो आपको तीन रियल रूट्स दिखाई दे रहे हैं, लेकिन इसके रूट्स तीन नहीं होंगे। क्यों नहीं होंगे? क्योंकि देखिए लॉग के अंदर टर्म दी हुई है, तो x प्लस वन कैसा होना चाहिए बच्चों, x प्लस वन आपका ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए, और x plus one greater than zero होना चाहिए तो x का मान माइनस वन से बड़ा होना चाहिए, इसलिए आपका ये वाला रूट नहीं होगा। ठीक है, आगे बात करते हैं, x बराबर जीरो भी नहीं होगा क्योंकि बेस वन नहीं होना चाहिए, x plus one will be not equal to one, तो x आपका जीरो नहीं होना चाहिए, इसलिए आपका ये रूट भी नहीं होगा। तो एक रूट आएगा जो आपको इसको सेटिस्फाई करेगा, जो माइनस वन से बड़ा भी है, और वो रूट होगा आपका ये वाला, तो सिर्फ एक इसका रियल रूट होगा, दैट इज अल्फा. तो आपसे पूछा है total number of values of x that is satisfy, so only one value will be satisfy. ठीक है, चलिए आगे बात करें, that is question number seven. देखिए क्या है question number seven. Question number seven के अंदर हमें इसे इंटीग्रेट करना है, इसे भी कर देंगे, जब सबको किया है तो तुम्हें भी करेंगे, तुम्हें क्यों छोड़ेंगे पीछे, कैसे करेंगे। लेकिन देखो नीचे है ऊपर पावर 1004, नीचे 2010, तो नीचे वाली कुछ ज़्यादा बड़ी लग रही है, तो नीचे वाले को थोड़ा नीचे लेके आते हैं। कैसे नीचे लेके आएंगे, इस वाले पार्ट में x की पावर 2000 नहीं 1005 को t मान लेते हैं। ठीक है, इस इंटीग्रेशन को I2 मान ले, ऊपर वाले को I1 मान लें, थोड़ा सा बड़ा रहेगा बच्चों, इसको ध्यान से करेंगे। देखो I इसको ये मानेंगे तो यहाँ से 1005 बाहर आ जाएगा बच्चों, x to the power 1004 into D x बराबर कितना आ गया dt। देखो ये बच्चों I2 जो इंटीग्रेशन है वो क्या बन गया हमारा, I2 बन जाएगा, ये तो आ जाएगा नीचे, ठीक है, जीरो से वन, लिमिट तो वही रहेगी, कोई फर्क पड़ेगा नहीं। X की पावर 1004 बन गया dt, और ये बना हमारा वन माइनस टी स्क्वायर की power 1004 into D T by one thousand five. अब क्या करेंगे बच्चों, यहाँ तो चलो हमने आगे कैसे भी करके, अभी भी ये ऊपर वाले जैसा नहीं है। देखिए मैंने पहले अभी पीछे भी एक क्वेश्चन करवाया तभी बताया, जब भी दो इंटीग्रेशन आते हैं तो एक दूसरे में कन्वर्ट होता है, तो कोई बात नहीं, हमारा ब्रह्मास्त्र लगाते हैं यहाँ पर। ब्रह्मास्त्र क्या होता है, किंग्स रूल। तो किंग्स रूल लगाएंगे तो देखिए बच्चों कितना आएगा, आई टू बराबर जीरो से वन, इसके अंदर किंग्स रूल लगाया तो ये आएगा one, zero plus one minus t यहाँ पर पुट किया तो ये बनेगा वन माइनस टी का होल स्क्वायर की power one thousand four into D T, और बाई बाहर है आपके पास में वन थाउजेंड फाइव। इसको बाद में देखेंगे। इसको सिंप्लीफाई कीजिए बच्चों, सिंप्लीफाई करेंगे तो कितना आ रहा है, आई टू बराबर ये आ जाएगा आपका वन से वन कट जाएगा, यहाँ से आएगा जीरो से वन टू टी और प्लस टी स्क्वायर होगा जो बन जाएगा माइनस टी स्क्वायर, और साथ में कितना बचेगा, इसकी power one thousand four D T by two one thousand five. इसके बाद में देखिए बच्चों हमें इसको कन्वर्ट करना है उसमें, ठीक है ना, पहले वाले में, तो ये जो टू को भी यहाँ से हटाना है और टी को भी हटाना है। देखिए सिर्फ टी को हटाना होता तो हम बाहर निकाल लेते, लेकिन हमें टू भी नहीं वन चाहिए, तो इसमें पहले एक सब्स्टिट्यूशन कीजिए, टी बराबर कितना टू अल्फा, टू अल्फा करने से यहाँ भी फोर आ जाएगा, यहाँ पर भी फोर आ जाएगा, उसको बाहर कॉमन निकाल लेंगे, तो कॉमन निकालेंगे तो हमारा काम हो जाएगा इजीली। सो डी टी कितना हो जाएगा बच्चों, टू टाइम डी अल्फा। तो देखो हमारा आई टू कितना आ रहा है अब, आई टू बराबर देखिए ऊपर आ जाएगा टू डिवाइड बाई नीचे आएगा आपका वन थाउजेंड फाइव। लिमिट देखिए टी जब जीरो होगा तो ये भी जीरो होगा और टी जब वन होगा तो ये वन बाई टू हो जाएगी लिमिट। ये बन जाएगा आपका टी को टू अल्फा फोर पुट किया तो ये होगा four alpha minus four alpha square की power one thousand four into D alpha. अब देखो बच्चों यहां से क्या करते हैं, फोर को बाहर निकालते हैं, तो आई टू बराबर कितना आ गया, आई टू आ जाएगा टू, टू की पावर टू बाहर आ रहा है, ऊपर पावर वन थाउजेंड फोर है तो टू की power two thousand eight divide by one zero zero five और साथ में कितना आ रहा है बच्चों, साथ में आ रहा है जीरो से वन बाई टू, अल्फा को भी बाहर निकाल लो, अल्फा की power one thousand four into one minus alpha की power one thousand four into D alpha. देखिए हम आ चुके हैं उसके बराबर, अल्फा की पावर भी आ गई, वन माइनस एक्स की पावर भी वन थाउजेंड फोर, लेकिन एक गड़बड़ हो गई, क्या, लिमिट चेंज हो गई, तो कोई बात नहीं, लिमिट इसकी भी चेंज कर सकते हैं हम। इसके अंदर अगर मैं डायरेक्ट किंग्स रूल लगाऊं, किंग्स रूल नहीं, इसमें देखिए अगर आप एक्स को रिप्लेस करते हो वन माइनस एक्स से तो आपको वापस यही फंक्शन बन रहा है, तो क्वीन रूल लगाते हैं। क्वीन रूल क्या कहता है कि अगर वापस वही फंक्शन बन जाए तो आप इस इंटीग्रेशन को डबल कर दो और लिमिट को क्या कर दो, आधी कर दो, वन बाई टू एक्स की power one thousand four one minus x की power one thousand four into D x, ठीक है। I one upon I two, इसको इससे डिवाइड कर दो, तो डिवाइड करेंगे तो देखो बच्चों इससे ये कट जाएगा पूरा एज it is और आपके सामने आ जाएगा I one by I two, two से टू भी कट जाएगा, टू की power two thousand eight divide by one thousand five. आपको क्या फाइंड आउट करना है बच्चों, क्वेश्चन में क्या पूछा है आपसे, इसको मल्टीप्लाई करना है किसको, I one by I two को, किससे, टू की पावर टू थाउजेंड टेन से।
देखो हमने आई टू को सिंप्लीफाई किया और आई टू को सिंप्लीफाई करके ले आए हम यहाँ पर। ऊपर वाला है I one divide by I two, तो टू की पावर टू थाउजेंड टेन और I one by I two, ठीक है, ऐसा कुछ आ रहा है हमारे पास। और यहाँ पर आ रहा है I one by I two, ठीक है। हमें चाहिए क्या, टू की power two thousand ten into I one by I two. एक सेकेंड रुकना बच्चों, देखिए यहाँ से आई टू आया था हमारे पास, ये आई टू और ये आया आई टू की वैल्यू, आई टू बराबर दिस. अच्छा हाँ, एक काम करो, इसको इससे डिवाइड मत करो, ठीक है। अच्छा हाँ, डिवाइड भी कर दो, कोई दिक्कत नहीं। डिवाइड करेंगे तो देखो क्या होगा, ऊपर तो वन आ रहा है और नीचे ये आ रहा है, तो ये वन अपॉन ये होगा, तो ये चला जाएगा ऊपर, तो ऊपर चला जाएगा तो आपको मिलेगा I one by I two बराबर one thousand five divide by two की पावर टू थाउजेंड एट। इसको मल्टीप्लाई करना है टू की पावर टू थाउजेंड टेन से, तो बच्चों इसका मान कितना आ जाएगा, टू थाउजेंड टेन इंटू this बराबर टू की पावर टू थाउजेंड टेन। देखिए मैं कलर चेंज कर देता हूँ, नहीं तो आपको लगेगा कि पता नहीं क्या हो रहा है। टू की power two thousand ten divide by two की पावर टू थाउजेंड एट होगा फोर और इंटू वन थाउजेंड फाइव। ये आपका क्या हो गया बच्चों, आंसर। और ऐसा कौन सा आंसर है आपका, सेकेंड ऑप्शन, जो कि सही आंसर है, ठीक है। तो चलिए बच्चों आगे देखते हैं, नेक्स्ट पैसेज स्टार्ट करते हैं। तो हमारा पहला पैसेज देखते हैं। फर्स्ट पैसेज में देखिए हमें क्या दिया गया है कि एफ आर से थ्री बाई फोर से इन्फिनिटी भी सर्जेक्टिव क्वाड्रेटिक फंक्शन, ठीक है ना। सर्जेक्टिव क्वाड्रेटिक फंक्शन मतलब ऑन टू फंक्शन है, ऑन टू फंक्शन है मीन्स उसकी कोडोमेन ये है तो उसकी रेंज भी यही होगी, ठीक है। With symmetric about the line two x minus one बराबर जीरो, एफ ऑफ वन की वैल्यू वन है, तो हमें बताना है कि सबसे पहले ये क्या होगा। तो पहले देखिए बच्चों फंक्शन निकालते हैं कि फंक्शन क्या होगा। तो उसके लिए हमें क्या क्या कंडीशन दे रखी है। एक तो वक्र आपका इसके अबाउट सिमेट्रिक है आपका फंक्शन, तो इस पॉइंट के अबाउट सिमेट्रिक है मीन्स एक्स की वैल्यू जो वन बाई टू है ये क्या होती है हमारी minus b by two a. So minus b by two a बराबर वन बाई टू, टू से टू कट जाएगा तो माइनस बी बराबर ए, तो एक कंडीशन मिलेगी हमें ए प्लस बी बराबर जीरो। इसी के साथ हमें एफ ऑफ वन की वैल्यू वन दिए रखी है, तो इससे मिलेगा हमें a plus b plus c बराबर वन। जब क्वाड्रेटिक मानेंगे और उसमें एक्स को वन पुट करेंगे तो a plus b plus c will be one. A plus b zero है तो यहाँ से सी का मान कितना आ जाएगा वन। इसके अलावा देखिए एक चीज और जो यहाँ पर आपको दी गई थी that is the surjective function. तो इसके अंदर देखो ध्यान से, इसका क्या यूज करेंगे कि थ्री बाई फोर उसकी मिनिमम वैल्यू है और क्वाड्रेटिक के जो मिनिमम वैल्यू होती है वो कितनी होती है बच्चों, minus d by four a, और इसका मान कितना दे रखा है आपको थ्री बाई फोर। इसको सॉल्व कर लीजिए, फोर से फोर कट जाएगा, माइनस डी की जगह पुट किया b square minus four a c, a into c की वैल्यू वन बराबर आपके पास में कितना आ जाएगा थ्री ए।
A plus B zero है आपका, तो b की जगह क्या पुट कर सकते हैं बच्चों, माइनस ए, तो b की जगह माइनस ए पुट करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, minus a square minus minus plus four a बराबर थ्री ए। तो यहाँ से बच्चों ए कितना आ रहा है, एक ए को कॉमन लेके काट दीजिए क्योंकि ए जीरो नहीं हो सकता, तो यहाँ से आ जाएगा माइनस का ए स्क्वायर बराबर माइनस ए, मीन्स ए बराबर वन और जीरो, लेकिन ए की वैल्यू जीरो हो नहीं सकती, तो ए कितना हो जाएगा वन, और ए वन हो गया तो बी कितना आ जाएगा बच्चों, बी आ जाएगा माइनस वन। तो इसी के साथ हमें हमारा फंक्शन मिल गया a one b minus one और सी वन। तो देखिए यहाँ से कितना आएगा, यहाँ से आपको मिलेगा आपका जो फंक्शन है एफ ऑफ एक्स, वो आ जाएगा x square minus x plus one f of x, और एफ ऑफ एक्स हमारे सामने ये आ चुका है। तो अब हम इसको आराम से क्वेश्चनों को सॉल्व कर सकते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है हमारा, अगर जी एक्स ये है तो इसका इंटीग्रेशन क्या होगा। तो देखिए बच्चों जी एक्स क्या होगा, अगर एफ एक्स ये है तो जी एक्स आएगा x square minus x plus one, साथ में आएगा x square plus x plus one divide by two, x से एक्स चला जाएगा, x square plus one x square plus one by two हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस वन। इसको पुट किया यहाँ पे और इंटीग्रेट किया तो देखिए बच्चों कितना आएगा, जी एक्स आ गया हमारे पास में एक्स स्क्वायर प्लस वन, तो जी ऑफ ई की पावर एक्स कितना आएगा, ये बन जाएगा बच्चों e to the power two x plus one minus two that is minus one. इसको इंटीग्रेट करने के लिए ऊपर नीचे ई की पावर एक्स से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दिया, ठीक है। ई की पावर एक्स को टी माना तो ऊपर बना dt, नीचे बनेगा t into root over t square minus one. इसका इंटीग्रेशन क्या होता है बच्चों, that is log, log नहीं, क्या होता है सेग इनवर्स टी, और टी किसको माना था, ई की पावर एक्स को, सो ई की पावर एक्स प्लस सी, ये हमारा क्या हो जाएगा आंसर। और ऐसा कौन सा ऑप्शन है, सेग इनवर्स ई की पावर एक्स प्लस सी, हमारा सेकंड ऑप्शन क्या होगा यहाँ पर सही होगा, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर एट, एट हो चुका है, question number nine. Question number nine में क्या है देखिए, क्वेश्चन नंबर नाइन के अंदर आपका वही फंक्शन जो हमने पीछे पीछे कैलकुलेट किया था, ठीक है, उसी फंक्शन का यूज करते हुए आपको इसको इंटीग्रेट करना है। तो देखिए बच्चों ऊपर क्या आ रहा है, e की पावर x divide by, इस बार f के अंदर ही पुट करना है, तो x square e to the power two x minus x minus e की पावर x और प्लस वन, इसको इंटीग्रेशन करना है आपको।
तो देखिए कितना आ रहा है। इसके इंटीग्रेशन जब करेंगे हम लोग तो हमें क्या मिल रहा है देखो, इसमें क्या करेंगे, e की पावर x को t मानेंगे तो ऊपर बनेगा dt divide by t square minus t plus one, means वापस वैसा ही आ जाएगा जैसा शुरू किया था। इसको परफेक्ट बनाएगा dt, ये बनेगा t minus one by two का होल स्क्वायर और साथ में आएगा plus one minus one by four, so that is three by four, जिसका इंटीग्रेशन क्या होगा बच्चों, वन अपॉन ए, ए कितना है root three by two into tan inverse, tan inverse का formula x upon a, x कितना है टू टी माइनस वन, टी की वैल्यू वापस पुट कर दो ई की पावर एक्स माइनस वन, ठीक है, टू टी ई की t minus one, two t minus one divide by two, two से टू कट जाएगा, सो रूट थ्री। तो ये मेरा आंसर होगा प्लस सी। ऐसा कौन सा ऑप्शन है, फोर्थ वन, जो कि आपका सही आंसर। इंटीग्रेशन इजी था यहाँ पर, बस फंक्शन को आपको अच्छे से निकालना है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं question number ten. Question number ten क्या है देखिए, क्वेश्चन नंबर टेन को सॉल्व करने के लिए पहले हमें क्या करना पड़ेगा बच्चों, पहले हमें इसको कैलकुलेट करके देखना पड़ेगा कि हमारा फंक्शन आ क्या रहा है। तो चलिए बात करते हैं। उसके लिए आपको ये कंडीशन दी गई है एफ ऑफ एक्स वाई बराबर f of x upon y. इसको दोनों साइड डिफ्रेंशिएट कीजिए किसके रेस्पेक्ट में, एक्स के रेस्पेक्ट में। तो इसका डिफ्रेंशिएशन होगा f dash x upon y, साथ में क्या आएगा बच्चों, एक्स अपॉन वाई का डिफ्रेंशिएशन वाई कांस्टेंट रहेगा, सो वन अपॉन वाई बराबर एफ डैश एक्स बटे एफ ऑफ वाई और एक्स का डिफ्रेंशिएशन वन। एक्स वाई सबको वन पुट कर दो बच्चों, सबको वन पुट करेंगे तो एफ डैश वन से एफ डैश वन कट जाएगा, वाई वन, तो यहाँ से आपको मिलेगा एफ ऑफ वन की वैल्यू वन आ जाएगी, ठीक है। अब इसके अंदर x को y से रिप्लेस कर दो, ठीक है ना, पहले तो x y दोनों को वन पुट किया, अब x को y से रिप्लेस कर दो तो ये बन जाएगा f डैश वन, x को y से रिप्लेस किया हमने, ठीक है, तो ये वन अपॉन वाई ही रहेगा, इक्वल टू x को रिप्लेस किया तो ये बनेगा f dash y divide by f of y, ठीक है बच्चों। अब देखिए यहाँ पर हमने क्या किया, यहाँ पर हमने इसको पूरे फंक्शन को y में ले आए हैं, ठीक है ना, x को y में पुट करके, तो f डैश वन की वैल्यू हमें दे रखी है टू, और ये तो इस पूरे को x और y में कन्वर्ट कर दो तो ये बन जाएगा टू अपॉन एक्स बराबर f डैश एक्स, जो क्या होता है बच्चों, d y by d x divide by f of x, जिसको हम क्या लिखते हैं y, तो ये उधर चला जाएगा two x into d x बराबर डी वाई अपॉन वाई। इसको इंटीग्रेट कर दीजिए बच्चों बहुत साइड, जैसे इंटीग्रेशन करोगे आपको मिलेगा एल एन एक्स स्क्वायर बराबर एल एन वाई सी।
तो वाई सी बराबर कितना हो गया बच्चों, x square. F of one हमने इसीलिए निकाला था, x को वन पुट करेंगे तो y भी वन होगा, तो यहाँ से c one आएगा, तो आपका y आ जाएगा एक्स स्क्वायर, और y x square है that means आपका फंक्शन कितना हो गया एक्स स्क्वायर के बराबर। तो फंक्शन एक्स स्क्वायर के बराबर है तो एफ एक्स बराबर कितना हो गया बच्चों, एक्स स्क्वायर। और ये कैसा फंक्शन है, कांस्टेंट फंक्शन बिल्कुल नहीं, वन वन फंक्शन नहीं है, मैनी वन, मैनी वन है, लेकिन ऑन टू नहीं होगा। क्यों? क्योंकि इसकी जो रेंज है आपके पास में वो ऑल रियल नंबर नहीं आएगी, ठीक है ना, पॉजिटिव रियल नंबर्स आएगी। तो इसका फोर्थ ऑप्शन आपका सही होगा, many one and into function, ठीक है। चलिए फंक्शन ध्यान में रखिए, आगे काम में आएगा अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन क्या है देखते हैं। यहाँ पर देखिए आपसे क्या पूछा है बच्चों, यहाँ पर आपको दे रखा है let f be a differentiable function and satisfying this condition. चलिए तो वही पैसेज था अपना, अब इसको सॉल्व कर चुके हैं पीछे। Area enclose by this and this, देखिए x square plus y square बराबर टू क्या है, एक सर्कल है आपका, एक वर्थ है, और y बराबर एक्स स्क्वायर क्या है, y बराबर एक्स स्क्वायर आपका एक पैराबोला है, ठीक है। इनसे बाउंडेड एरिया पूछा है हमसे, तो इनसे बाउंडेड एरिया क्या होगा बच्चों, देखो यहां पर अगर आप देखेंगे किसके साथ में पूछा है, एक्स एक्सिस के साथ में भी बोला गया होगा, बिल्कुल देखिए बच्चों this and the x axis, तो आपका एरिया ये भी आएगा और आपका एरिया ये भी आएगा, दोनों एरियाज होंगे, ठीक है। तो हम इधर वाला एरिया निकालते हैं और उसके बाद उसको इंटीग्रेट कर लेंगे। देखिए कितना आएगा, जीरो से लेकर के इस पॉइंट तक, तो किसको करेंगे, पैराबोला को इंटीग्रेट, पॉइंट क्या होगा अभी देख लेंगे, प्लस ये जो भी पॉइंट आएगा वहां से लेकर के ये जो पॉइंट है x square plus y square बराबर रूट टू, ठीक है, तो यहां तक इंटीग्रेट करेंगे किसको, सर्कल को, there will be two minus x square into d x, ठीक है। ये लिमिट क्या होगी, इसमें वाई स्क्वायर, वाई बराबर एक्स स्क्वायर था तो इसको एक पुट कीजिए, पुट करोगे तो ये जो लिमिट आएगी आपके पास में ये वन आएगी यहाँ पर, ठीक है ना। इसको पुट करके देख लीजिए, ये वन आ जाएगी, ठीक है ना। या ऐसे देखें कि x इक्वल टू वन दोनों को सेटिस्फाई कर रहा है, x equal to one put करने से y की वैल्यू वन, वहां पर भी x equal to one put करने से y की वैल्यू वन। इसका इंटीग्रेशन आएगा बच्चों x cube by three, zero से वन। इसका इंटीग्रेशन आएगा आपका कितना बच्चों, x बाई टू इंटू ये as it is two minus x square plus a square by two, a square आपका कितना है two by two one into sine inverse x upon root two. इसमें वैल्यूज पुट करनी है वन से रूट टू तक। इसमें वन पुट करेंगे तो ये आएगा बच्चों वन बाई थ्री। आगे देखते हैं यहां से कितना आ रहा है, इसके अंदर पुट किया root two, root two put करेंगे तो जीरो, और इसमें पुट किया वन, वन पुट करेंगे तो देखो बच्चों आंसर आएगा माइनस वन पुट करेंगे तो वन बाई टू, तो ये आएगा one by three minus one by two. इसमें पुट किया रूट टू, तो root two by root two that is pi by two, और साथ में इसमें वन पुट करेंगे तो ये कितना आएगा बच्चों माइनस पाई बाई फोर। तो इसको सिंप्लीफाई कर लो, ये आएगा आपका pi by four minus one by six, pi by four, इसमें एलसीएम लेंगे तो माइनस वन अपॉन सिक्स। लेकिन देखिए बच्चों ये कौन सा एरिया आया है, ये सिर्फ हमारा ये वाला पार्ट है, कौन सा, इस इतने पार्ट का एरिया आया है। हमें ये टोटल एरिया ये प्लस ये चाहिए तो इसको डबल करना पड़ेगा, सो इंटू टू, तो आपका फाइनल आंसर आएगा pi by two minus one by three. तो ये आपका क्या होगा, सही आंसर। और इस तरीके से आपका सेकंड ऑप्शन यहाँ पर क्या होगा, सही होगा। ठीक है, चलिए आगे बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट स्टार्ट होते हैं हमारे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। ठीक है, इस तरीके से आपकी मार्किंग है उसके अंदर। देखते हैं पहला क्वेश्चन। देखिए बच्चों यहाँ पर क्या दिया है कि एफ एक्स भी एक quadratic function with positive integral coefficients, A B C सब पॉजिटिव है यहाँ पर, such that alpha beta belong to real number और beta will be greater than alpha, beta की वैल्यू अल्फा से बड़ी है। ठीक है, और ये इंटीग्रेशन दे रखा है आपको क्या, अल्फा से beta f x d x greater than zero, let g of t बराबर f double dash t into f of t and g of zero will be twelve. ये सारी चीजें आपको दी गई है। इसके बाद आपको क्या करना है, आपको बताना है कि इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। ठीक है, चलिए बात करते हैं। सबसे पहले तो ये जो डेटा दिया गया है इससे क्या पता चल रहा है हमें, पॉजिटिव इंटीग्रल कोएफिशिएंट्स है, मींस ए ग्रेटर देन जीरो है जो काम में आएगा। अल्फा बीटा रियल नंबर है और बीटा अल्फा से बड़ा है, तो देखिए अल्फा और बीटा रियल नंबर है, और जब आप अल्फा से बीटा डेफिनेट इंटीग्रेशन निकाल रहे हो, ठीक है ना, अल्फा से बीटा, और अल्फा और बीटा उसके क्या है, quadratic function with positive integral such that for all alpha beta real number, means कोई भी अल्फा बीटा अगर हम लें, ठीक है, और हमारा जो एरिया आएगा वो कैसा आएगा, अल्फा से बीटा के बीच में पॉजिटिव आएगा। ठीक है, तो कहीं पर भी ले रहे हैं और पॉजिटिव आ रहा है, इसका मतलब हमारा जो ग्राफ होगा वो एक्स एक्सिस के ऊपर ही होगा, और एक्स एक्सिस के ऊपर होगा इसका मतलब ए पॉजिटिव, तो इसका डी कैसा होगा बच्चों, लेस देन जीरो, और d less than zero means b square minus four a c will be less than zero. ठीक है, आगे आते हैं, देखिए यहां से क्या मिल रहा है, जी टी बराबर f double dash t, quadratic को दो बार डिफ्रेंशिएशन करोगे, a x square plus b x plus c, तो एक बार करेंगे तो यहाँ से कितना आएगा टू ए एक्स प्लस बी, और दूसरी बार जब इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो कितना आएगा टू ए। ये वैल्यूज यहाँ सब्सटीट्यूट करते देखिए कितना आ रहा है टू ए, और एफ ऑफ टी कितना हो जाएगा हमारा A t square plus B t plus c. इसके अंदर आपको जी ऑफ जीरो की वैल्यू दे रखी है ट्वेल्व, ठीक है, तो इसमें जीरो पुट कर दीजिए जी ऑफ टी के अंदर। तो देखिए जैसे ही जीरो पुट कर रहे हैं कितना आ रहा है, इसका मान ट्वेल्व, ये जीरो हो जाएगा, ये भी जीरो हो जाएगा, तो यहाँ से कितना आएगा टू ए सी, तो यहाँ से हमें ए इंटू सी का प्रोडक्ट पता चल जाएगा, that is six. A into C पता चल गया और एक हमें कंडीशन पता चल गई यहाँ पर, इसमें ए सी की वैल्यू सिक्स पुट की, तो हमें पता चलेगा P B square will be less than twenty four. इन्हीं दोनों पार्ट्स का यूज करते हुए हमारा ऑप्शंस चेक किए जाएंगे। तो देखिए क्या है पहला ऑप्शन, कितने क्वाड्रेटिक फंक्शंस होंगे जो इन कंडीशंस को सेटिस्फाई करेंगे। देखिए आपको दे रखा है कि पॉजिटिव इंटीग्रल कोएफिशिएंट, इसका मतलब ए बी सी इंटीजर भी होंगे और पॉजिटिव भी होंगे। तो पहले ए और सी की पॉसिबल वैल्यूज को अगर हम देखें तो क्या क्या हो सकती है, one six, six one, two three और थ्री टू, सिर्फ चार पॉसिबल वैल्यूज हो सकती है। और जब आप ए सी की यहाँ पर बी की पॉसिबल वैल्यूज देखोगे तो हर केस के साथ में बी की भी जो पॉसिबल वैल्यूज होगी आपकी जीरो वन टू जीरो नहीं वन टू थ्री और फोर, ये चार पॉसिबल वैल्यूज आपकी आ सकती है। ठीक है, तो देखिए जब ए वन सी सिक्स और इधर से बी को वन लेंगे तो आपका एक क्वाड्रेटिक बनेगा, ऐसे ही टू के साथ में दूसरा, थ्री के साथ में तीसरा और चौथे के साथ में चार। तो पहले के इसमें टोटल चार क्वाड्रेटिक बनेगी, ऐसे ही दूसरे में भी चार, तीसरे में भी चार और चौथे में भी चार, तो टोटल कितनी होगी बच्चों सिक्सटीन। तो पहले का आंसर होगा हमारा पहला ऑप्शन सही होगा। F x has real roots, real roots नहीं है क्योंकि हमें यहाँ पे पता चल रहा था इसका कोई रियल रूट नहीं होगा, ग्राफ हमारा एक्स एक्सिस के ऊपर है। तो दूसरा ऑप्शन क्या हो गया बच्चों, गलत। Minimum value of f of one, f of one का क्या मतलब हुआ, a plus b plus c का मान निकालना है हमें, तो इसका मिनिमम में कितना होगा। तो देखो ध्यान से, यहाँ पर इसका सम कितना आ रहा है बच्चों सेवन, इसका कितना आ रहा है सेवन, यहाँ पर कितना आ रहा है पांच और यहाँ पर भी कितना आ रहा है पांच। तो मिनिमम कब होगा, जब इधर भी सबसे कम लें और इधर से भी सबसे कम लें, तो सबसे छोटा नंबर इन दोनों का सम आ रहा है पांच और इधर है एक, तो पांच प्लस एक छः, तो मिनिमम वैल्यू कितनी आएगी बच्चों सिक्स। ये ऑप्शन हमारा सही है। अगला ऑप्शन देखते हैं, एफ ऑफ वन का मैक्सिमम मान, इसमें सबसे बड़ा कितना आ रहा है सात और इधर सबसे बड़ा क्या है चार, और सात प्लस चार ग्यारह, तो ये ऑप्शन भी हमारा सही हो गया। तो इस तरीके से पहला, तीसरा और चौथा, ये तीनों ऑप्शन आपके सही है। ठीक है, चलिए बच्चों आगे बात करते हैं question number two. Question number two क्या है हमारा, let f R to R be a continuous function with this बराबर जीरो एंड this बराबर एटीन। तो आपको बताना है कि इसमें से कौन सा ऑप्शन सही है। तो चलिए बात करते हैं।
एफ एक्स को टी मानते हैं इसके अंदर, तो एफ एक्स को टी मानेंगे तो देखिए इसका इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा। इसको टी मानेंगे तो f dash x into d x कितना हो जाएगा बच्चों, डी टी, तो ये बन जाएगा टी इंटू डी टी। ठीक है, एक बार इसको इंटीग्रेट कर लेते हैं, वापस सब्सटीट्यूट कर देंगे। T square by two, T की वैल्यू वापस सब्सटीट्यूट कर दो, f square x divide by two, और इसके अंदर लिमिट पुट करनी है हमें कहाँ से कहाँ तक, जीरो से वन। जीरो से वन पुट करेंगे तो हमें मिलेगा f square one minus f square zero बराबर कितना बच्चों, जीरो दे रखा है तो जीरो। तो एफ ऑफ वन या तो एफ ऑफ जीरो के बराबर है और या f of one f of zero के ऑपोजिट साइन का है। ये कैसे पता चलेगा, ये आगे देखते हैं कैसे पता चलेगा, जो भी आगे देखते हैं। F square x f dash x, उसको भी इसी तरीके से इंटीग्रेट करेंगे जैसे इसको किया था। तो वहां पर क्या आ जाएगा, वहां पर टी स्क्वायर बन जाएगा, तो टी क्यूब बाई थ्री, तो वहां पर बनेगा बच्चों f cube x by three. इसके अंदर वैल्यूज पुट करनी है जीरो से वन, और इस बार ये दे रखा है एटीन के बराबर। देखिए कितना आ रहा है, f cube one minus f cube zero बराबर एटीन इंटू थ्री। अब देखिए बच्चों, अगर मैं एफ ऑफ वन को एफ ऑफ जीरो के बराबर पुट कर देता हूं तब तो क्या आ जाएगा, जीरो बराबर समथिंग, जो कि पॉसिबल नहीं है। इसका मतलब पहला केस तो नहीं होगा। दूसरा वाला केस, एफ ऑफ जीरो को अगर मैं minus f of one put करूं तो ये बन जाएगा two time f of one का क्यूब बराबर एटीन इंटू थ्री। तो एफ वन की वैल्यू कितनी आ जाएगी बच्चों, यहाँ से एफ वन आ जाएगा nine into three twenty seven का cube root, that is three. ये किसकी वैल्यू है, एफ ऑफ वन। हमें दे रखा है f of one minus three, जो कि गलत हो जाएगा बच्चों। एफ ऑफ जीरो की बात करें तो एफ ऑफ जीरो कितना है बच्चों, माइनस थ्री, तो ये थ्री है, तो बिल्कुल एफ ऑफ जीरो कितना आ जाएगा, माइनस एफ ऑफ वन। तो सेकंड ऑप्शन हमारा बच्चों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। सो सेकंड ऑप्शन बिल्कुल सही है। तीसरे ऑप्शन को भी कर सकते हैं हम लोग, क्योंकि हमें एफ ऑफ वन और एफ ऑफ जीरो पता चल गया है, तो इसको इंटीग्रेट करेंगे तो ये बनेगा हमारा एफ की power five one minus f of zero की पावर फाइव और डिवाइड बाई फाइव। इसकी वैल्यू कितनी आएगी बच्चों, एफ ऑफ वन थ्री है तो थ्री की पावर फाइव, ये क्या होगा, माइनस थ्री की power five, minus minus plus हो जाएगा, so two time divide by five. तो इसको सॉल्व कर लीजिए बच्चों, यही आएगा four eighty six upon five. और ऐसा कौन सा ऑप्शन है हमारा, तीसरा ऑप्शन जो कि सही है। और तीसरा सही हो गया तो चौथा क्या हो गया बच्चों, गलत। और पहला भी क्या था हमारा, गलत। तो इस तरीके से सेकंड और थर्ड ऑप्शन हमारा यहाँ पर क्या होगा, सही होगा। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं next question number three. Question number three में क्या है देखिए, क्वेश्चन नंबर थ्री में आपको दे रखा है कि alpha be the fixed constant number, alpha fixed constant number है सच that zero से पाई बाई टू के बीच में लाई कर रहा है alpha. The function f is defined by this, f हमारा इस तरीके से डिफाइंड है, तो आपको बताना है कि f कहाँ डिक्रीजिंग होगा कहाँ इंक्रीजिंग होगा, इसकी मैक्सिमम वैल्यू क्या होगी। इसके लिए इसको बच्चों डिफ्रेंशिएट किया both side, f dash theta बराबर कितना आएगा बच्चों, यहाँ पुट किया theta into cos of theta plus alpha, और इसका डिफ्रेंशिएशन वन और जीरो पुट करेंगे तो जीरो हो जाएगा। तो ये आ गया बच्चों क्या, एफ डैश थीटा। अब एफ डैश थीटा से ही मेरे को पता चलेगा कि ये कैसा होगा, पॉजिटिव होगा या नेगेटिव होगा। तो देखिए बच्चों अल्फा आपका जीरो से पाई बाई टू है और थीटा भी जीरो से पाई बाई टू है, सो थीटा प्लस अल्फा की रेंज कहाँ से कहाँ लाई करेगी, तो ये लाई करेगी आपकी जीरो से लेकर के पाई के बीच में, ठीक है ना। इक्वल टू नहीं होगा क्योंकि अल्फा पर इक्वल टू का साइन नहीं है, अगर यहाँ से पाई बाई टू आ भी गया तो भी वहां से पाई बाई टू नहीं आएगा, तो ओपन ब्रैकेट जीरो से पाई, ठीक है। तो एफ डैश थीटा कहाँ कहाँ पे जीरो हो सकता है, या तो थीटा जीरो हो जाए और या थीटा प्लस अल्फा कितना हो जाए पाई बाई टू। तो एफ डैश थीटा मेरे पास में दो जगह पर जीरो पॉसिबल है, या तो थीटा बराबर जीरो या थीटा प्लस अल्फा बराबर पाई बाई टू, इन दो पॉइंट्स पे जीरो आ सकता है। तो इन्हीं दो पॉइंट के करस्पॉन्डिंग आपका मैक्सिमा या मिनिमा लाई करेगा। अब देखो अगर थीटा प्लस अल्फा ये है तो थीटा का इंटरवल क्या हो जाएगा, pi by two minus alpha. तो देखिए बच्चों आपका जो थीटा का इंटरवल था ये, इसको हम दो पार्ट में ब्रेक कर सकते हैं, कहां से कहां तक, एक तो जीरो से pi by two minus alpha और दूसरा पाई बाई टू जीरो से pi by two minus alpha और दूसरा pi by two minus alpha से pi by two minus alpha से लेकर के पाई बाई टू तक, ठीक है। ये दो हमारे पास में क्या आ सकते हैं, इंटरवल आ सकते हैं। क्यों? क्योंकि यहां पर एफ डैश एक्स जीरो है, इसका मतलब एक में इंक्रीजिंग होगा और एक में डिक्रीजिंग होगा, सिंपल सी बात है। दूसरा थीटा बराबर जीरो पे था तो वो तो हमारा एंड पॉइंट है, वहां से हमें कोई लेना देना है नहीं। अब कहाँ मैक्सिमा होगा कहाँ मिनिमा होगा, तो अगर मैं इसमें चेक करूं, देखो थीटा प्लस अल्फा की वैल्यू अगर पाई बाई टू, ठीक है, थीटा प्लस अल्फा पर तो ये पाई बाई टू आ रहा है, लेकिन उसके पहले कैसा होगा, ठीक है। तो देखिए अगर इसके अंदर आप कोई भी वैल्यू पुट करते हो अल्फा की, ठीक है ना, जीरो से पाई बाई टू के बीच की, ठीक है, तो ये एंगल आपका पाई बाई टू से छोटा हो जाएगा, पाई बाई टू से छोटा हो जाएगा तो ये पॉजिटिव हो जाएगा, तो यहाँ पर ये क्या हो जाएगा आपके पास में पॉजिटिव, और इधर आपके पास में ये कैसा हो जाएगा, अगर अल्फा की वैल्यू आप पाई बाई टू से छोटी पुट करते हैं तो ये आपका एंगल कहाँ चला जाएगा, ये आपका पाई बाई टू मीन्स उस पॉइंट से लेकर के पाई बाई टू तक, ठीक है। तो यहाँ पर ये आपका कैसा हो जाएगा बच्चों, नेगेटिव। अगर इससे पता नहीं चल रहा है तो एक काम कीजिए, एफ डबल डैश थीटा निकालिए, ठीक है, और उसकी वैल्यू देखिए कि एफ डबल डैश थीटा आपका कहाँ से कहाँ पर कैसा आ रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से जीरो से pi by two minus alpha में तो पॉजिटिव आ रहा है, तो या तो आपका फंक्शन इंक्रीजिंग होगा और यहाँ पर कैसा होगा, डिक्रीजिंग। इसकी मैक्सिमम वैल्यू कहाँ पे आएगी, मैक्सिमम वैल्यू आपकी इसी पॉइंट पर आएगी, ठीक है, जहां पर आपके पास में ये क्या इंक्रीजिंग से डिक्रीजिंग में कन्वर्ट हो रहा है, means pi by two minus alpha पर, ठीक है। तो इसको आप इंटीग्रेट करके इसमें pi by two minus alpha put कर दीजिए। इंटीग्रेशन कैसे करना है, फर्स्ट फंक्शन और सेकंड फंक्शन, तो जैसे इंटीग्रेशन करोगे तो आपको पहला ऑप्शन भी मिल जाएगा और ये भी आपका क्या हो जाएगा बच्चों, सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपका पहला, तीसरा और चौथा ये तीनों ऑप्शन यहाँ पर सही होंगे, ठीक है। इसको आप लोग कैलकुलेट खुद कीजिएगा इंटीग्रेशन करके और इसको सॉल्व। आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर क्या है देखिए। क्वेश्चन नंबर फोर के अंदर हमें क्या करना है, हमें चेक करना है कि इसमें से कौन कौन सा ऑप्शन सही है। सो चलिए बात करते हैं। देखिए ये फंक्शन are से आर के अंदर ये दे रखा है, तो देखिए बच्चों x की पावर फोर कंटिन्यूअस फंक्शन होता है और साइन के साथ में अगर x की पावर फोर आ गया तो x equal to zero पर कंटिन्यूअस होगा, तो ये कंटिन्यूअस तो होगा आपका फंक्शन, ठीक है। अब बात करते हैं दूसरा कि f डैश एक्स कैसा होगा, क्योंकि ये कंटिन्यूअस के साथ में ये भी दिया गया है कि डेरिवेटिव है, तो इसका डेरिवेटिव किया हमने, तो x की पावर फोर इंटू टू का डेरिवेटिव हो जाएगा एट एक्स क्यूब, x की पावर फोर का derivative four x cube into sine one by x plus x की power four into cos one by x और साथ में वन बाई एक्स का होगा बच्चों minus one by x square, ठीक है। तो अभी भी देखो बच्चों यहाँ पर भी एक्स स्क्वायर बचा हुआ है, यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी, सब जगह पर एक्स बचा हुआ है। अगर इसके साथ में एक्स की टर्म बच जाती है तो ये फिर से कंटिन्यूअस होगा और एफ डैश एक्स कंटिन्यूअस है, मीन्स एफ आपका कैसा होगा, डिफरेंशिएबल। तो पहला ऑप्शन आपका क्या हो गया बच्चों, सही। लास्ट ऑप्शन को अगर बात करें f double dash x continuous होगा या नहीं होगा, तो उसके लिए हमें इसका डेरिवेटिव करना पड़ेगा और इसका डेरिवेटिव करोगे तो देखो बच्चों यहाँ पर एक्स स्क्वायर आएगा, तो ये वाली जो टर्म है ना इसी को देख लो बस, इसमें से बाहर से एक्स गायब हो जाएगा और एक्स गायब हो जाएगा तो कॉस वन अपॉन एक्स की टर्म रहेगी जो आपके पास में क्या होती है, फ्लक्चुएटिंग होती है, ठीक है, इसलिए ये कंटिन्यूअस नहीं हो पाएगा, ठीक है।
बात करें कि बाउंडेड फंक्शन है या नहीं, तो बिल्कुल नहीं होगा बाउंडेड फंक्शन, साफ साफ दिखाई दे रहा है। देखो साइन की power two plus sine one by x, ये तो एक फिक्स क्वांटिटी आएगी क्योंकि ये माइनस वन से वन के बीच में होता है और एक्स की पावर फोर आपका इनफाइनाइट तक जाता है। बाउंडेड वो होता है जिसकी रेंज दो पॉइंट के बीच में फिक्स हो जाए, तो ये ऑप्शन भी आपका गलत हो गया। एफ ग्लोबल मिनिमम होगा at x equal to zero, बिल्कुल सही बात है, global minimum x equal to zero पे ही आएगा। क्यों? क्योंकि इसके बाद में ये पॉजिटिव क्वांटिटी है, टू प्लस माइनस वन से वन, इसकी रेंज क्या होगी माइनस वन से वन, इसमें टू ऐड करेंगे तो वन से टू, चाहे कुछ भी एक्स हो जाए ये हमेशा कैसा रहेगा पॉजिटिव। एक्स की पावर फोर भी कैसा है पॉजिटिव, ठीक है। तो x equal to zero पर वैल्यू मिनिमम आएगी और जो कि आपके पास में ऑल ओवर मिनिमम वैल्यू होगी, तो ग्लोबल मिनिमम होगी आपकी at x equal to zero, और यहाँ पर ग्लोबल मिनिमम है और मैक्सिमम आपका कहाँ से जाएगा इनफाइनाइट तक। तो इस तरीके से आपका पहला और तीसरा ऑप्शन यहाँ पर सही है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है। क्वेश्चन नंबर फाइव के अंदर देखिए आपको तीन फंक्शंस दिए गए हैं, तीन है दो, दो फंक्शन एफ एक्स ए और बी दे रखे हैं और एफ एक्स और जी एक्स भी दे रखा है, ठीक है। चलिए बात करते हैं, एक्स साइन स्क्वायर है एफ एक्स और एक्स कॉस एक्स स्क्वायर है आपका जी एक्स, माइनस वन से टू में इसको इंटीग्रेट करना है, ठीक है। दोनों को इंटीग्रेट कर लेते हैं, देखते हैं कितना आएगा। देखो ए कितना आएगा, एक्स स्क्वायर को टी माना तो x into d x d t बन गया, तो ये बन गया बच्चों साइन टी, ठीक है, इंटू डी टी, बाहर एक वन बाई टू भी आएगा। साइन टी का integration minus cos t, minus cos t, t को वापस पुट कर दो एक्स स्क्वायर ताकि उसी लिमिट से काम चल जाए, माइनस वन से दो बटे दो, तो ए का मान कितना आ रहा है बच्चों, टू पुट करेंगे तो आएगा फोर और माइनस वन पुट करेंगे तो कितना आएगा, बाहर माइनस साइन है तो आएगा वन, तो ये बनेगा बच्चों cos one minus cos four divide by two, ठीक है। ऐसे ही दूसरे वाले को इंटीग्रेट किया एक्स कॉस स्क्वायर एक्स, उसमें साइन आएगा लेकिन प्लस साइन के साथ में आएगा, तो वो आएगा बच्चों आपका sine four minus sine one by two, ठीक है। ये ए आ गया और ये आ गया आपका बी। आपको बताना है कि ए और बी में से कौन पॉजिटिव है कौन नेगेटिव है, ठीक है। तो चलिए बात करते हैं, साइन फोर कैसा होगा बच्चों, नेगेटिव, साइन वन कैसा होगा पॉजिटिव, नेगेटिव माइनस पॉजिटिव कैसा होगा नेगेटिव, तो बी तो हमेशा लेस देन जीरो होगा। ए कैसा होगा कॉस वन पॉजिटिव और कॉस फोर पाई से बड़ा, थर्ड क्वाड्रेंट में कॉस कैसा होता है नेगेटिव, नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव, दो पॉजिटिव क्वांटिटीज का सम हमेशा positive. So A greater than zero and B less than zero, ऐसा कौन सा ऑप्शन है, सिर्फ पहला, ए पॉजिटिव और बी नेगेटिव, इसलिए आपका पहला ऑप्शन सही होगा, बाकी सब गलत हो जाएंगे बच्चों, ठीक है। चले आगे, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है देखिए, इसको आपको सॉल्व करना है। देखो बच्चों, cot inverse one by x को हम tan inverse one by x लिख सकते हैं, लेकिन कब? जब x पॉजिटिव हो। अगर x नेगेटिव हो तो माइनस वन से जीरो में तो ये क्या होगा बच्चों, ये होगा आपका pi by two plus pi होगा, और जीरो से लेकर के टू तक ये कितना होगा आपका, यह पाई बाई टू हो जाएगा, क्योंकि फिर तो tan inverse theta plus cot inverse theta pi by two हो जाएगा। लेकिन ध्यान रखिए नेगेटिव नंबर्स के लिए पाई एट भी होता है, तो दोनों में अलग अलग रहेगा। इसको क्या करना है हमें, इंटीग्रेट कहां से कहां तक, इसको माइनस वन से जीरो, इसको जीरो से two, three pi by two x, x की जगह पुट किया zero minus of minus one plus three pi by two हो जाएगा। Pi by two x limit put की टू माइनस जीरो, ये हो जाएगा पाई। तो यहाँ से आई की वैल्यू आ गई बच्चों फाइव, जे की value five pi by two, j बराबर five pi by two, minus two pi से two pi sine x by mod sine x. देखो बच्चों माइनस टू पाई से टू पाई चलना है, कोई बात नहीं चलते रहो। ये माइनस टू पाई से जीरो, ये जीरो से टू पाई, ये टू पाई से फोर पाई, ये फोर पाई से सिक्स पाई और ये सिक्स पाई से सेवन पाई। देखो बच्चों मॉड को जब ओपन करोगे तो इससे ये डेफिनेट इंटीग्रेशन कैंसिल आउट, इससे ये कैंसिल आउट, इससे ये कैंसिल आउट, इससे ये कैंसिल आउट, सिर्फ बचेगा सिक्स पाई से सेवन पाई, और वहां पर साइन कैसा होगा दिखाई दे रहा है पॉजिटिव, तो ये हो जाएगा one into d x six pi से सेवन पाई, इंटीग्रेशन कर लो x seven pi minus six pi is pi, तो के का मान कितना आ जाएगा बच्चों पाई। चेक करते हैं option two j plus three k, इसको टू से मल्टीप्लाई किया तो फाइव पाई, इसको थ्री से मल्टीप्लाई किया तो three pi, five plus three eight pi. पहला ऑप्शन क्या हो गया बच्चों सही, बिल्कुल सही। Four j square twenty five pi square plus k square is pi square twenty six pi square, ये भी सही है। अब आई और जे पता चल गया, सारे ऑप्शंस को चेक कर सकते हैं। टू जे माइनस के बराबर three pi, two j minus k, इसको इसमें से सेपरेट किया, two j five pi k pi four pi आएगा, ये गलत हो गया बच्चों। ऐसे ये भी आपका क्या हो गया, गलत हो गया है बच्चों। यह सही है, सही नहीं है। जे अपॉन आई कितना, जे अपॉन के कितना होगा, फाइव बाई टू होगा, यहाँ पर टू बाई फाइव दिया हुआ है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है। देखो क्वेश्चन नंबर सेवन के अंदर ये तीन इंटीग्रेशन है, I one, I two, I three के बारे में डिस्कस करना है। करते हैं बात स्टार्ट। सबसे पहले I one के अंदर किंग रूल लगाएं बच्चों, किंग रूल लगाएंगे तो दोनों को ऐड कर दो, टू आई वन जीरो से pi by two cos pi sine square x, और जैसे ही किंग रूल लगाओगे तो ये क्या बन जाएगा बच्चों, ये बन जाएगा आपका cos pi cos square x.
इसमें लगाया formula cos C plus cos D, क्या होता है बच्चों याद कीजिए, जीरो टू टाइम जीरो से पाई बाई टू, इंटीग्रेशन तो बाद में करेंगे, शायद जरूरत भी ना पड़े। Cos C plus cos D by two, cos C plus D, pi common आ जाएगा, पाई बाई टू, और sine square x plus cos square x one, यहाँ चाहे कुछ भी आ गया, इसने सबको क्या कर दिया जीरो, तो I one कितना आ गया बच्चों जीरो। I one zero हुआ, that means आपका पहला ऑप्शन क्या हो गया बच्चों सही। अब बात करते हैं आई टू, आई टू में भी यही काम करेंगे। देखो बच्चों इसी को मैं आई टू में कन्वर्ट कर रहा हूं, ठीक है ना, आप लोग देखना ध्यान से। आई टू में क्या करेंगे, I one तो हो चुका है हमारा, two I two, again King's rule लगाएंगे, वही चीज आएगी, बस क्या होगा यहाँ पर टू आ जाएगा, यहाँ पर टू आ जाएगा। इस बार जब ऐड करोगे तो यहाँ पर कॉस पाई आएगा जो रहेगा आपका, ठीक है ना, कॉस पाई प्रेजेंट रहेगा, साथ में आएगा cos C minus D by two, cos C minus D by two, cos square minus sine square करें या sine square minus cos square, cos में फर्क नहीं पड़ेगा, टू से टू कट जाएगा, पाई ये बन जाएगा आपका कॉस टू एक्स का फॉर्मूला बन जाएगा बच्चों, ठीक है। इधर कॉस पाई आ गया, ये आ जाएगा बाहर, कॉस पाई की वैल्यू माइनस वन, टू से टू कट गया तो आपको मिला आई टू बराबर कितना, माइनस जीरो से पाई बाई टू, और ये कितना हो गया बच्चों कॉस कितना, पाई कॉस टू एक्स। अब देखिए बच्चों टू एक्स को टी मानिए, ठीक है ना, टू एक्स को क्या मानते हैं, टी मानते हैं, तो टू एक्स को अगर टी मानेंगे तो डी एक्स कितना बन जाएगा बच्चों, डी टी, और आपका ये जो इंटीग्रेशन है ये बन जाएगा two D T, so minus two time limit भी कन्वर्ट हो जाएगी जीरो से pi cos pi into cos t d t. इसके बाद देखो अगर मैं इसके अंदर किंग्स रूल लगा दूं, ठीक है, तो ये क्या बनेगा कॉस ऑफ माइनस थीटा, ठीक है ना, किंग्स रूल से क्या बन रहा है माइनस कॉस थीटा, ठीक है, तो उससे हमारे को क्या फर्क हुआ, उससे वापस वही फंक्शन आ गया जैसा था, तो क्या करें लिमिट को आधी कर दे, आधी करेंगे तो ये टू हट जाएगा और यहाँ पर कितना आ जाएगा बच्चों पाई बाई टू, ठीक है, पाई बाई टू आ गया। अब इसके अंदर लगाएं तो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा आई टू बराबर, अब इसमें किंग रूल लगाएंगे तो ये बन जाएगा माइनस का I three, cos convert हो जाएगा साइन में और आपके पास में ऐसा आ जाएगा, तो यहाँ से आपको दिखाई देगा I two plus I three कितना हो गया बच्चों, जीरो हो गया। अच्छा यहाँ पर देखिए जब आप डी एक्स निकालोगे ना तो वो बाई टू आएगा, और जब ये डबल होगा ना तो टू से टू कैंसिल आउट होगा, लेकिन यहाँ पर वन आ जाएगा finally. I two plus I three zero हुआ तो सेकंड ऑप्शन भी सही, और सेकंड सही है तो आपका तीसरा भी सही हो जाएगा, और तीसरा सही हो गया तो चौथा क्या हो गया गलत, क्योंकि I two plus I three zero आ रहा है तो आई टू बराबर I three कैसे हो सकता है, क्योंकि आई टू और I three में से कोई भी वैल्यू जीरो नहीं होगी, और जब तक जीरो नहीं होगी तब तक दोनों बराबर नहीं हो सकते। आगे बात करते हैं इंटीजर टाइप क्वेश्चंस स्टार्ट करते हैं, देखते हैं पहला क्वेश्चन, देखिए क्या है।
Let fx be a non-negative continuous function defined on R such that f of x plus this बराबर 3, then 0 से 10 f of x into dx कितना होगा। चलिए करते हैं बात। देखिए कैसे करेंगे। अगर fx plus f of x plus one by two three है तो इसको x को रिप्लेस करो किससे, x plus one by two से, तो ये बनेगा दिस, ये बन जाएगा fx बराबर 3। दोनों को ऐड कर दो, दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दो, ऐड नहीं दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दो, तो यहाँ पर x plus one बन रहा है, ठीक है ना, x plus one, तो इसमें से ये कट जाएगा f x minus f of x minus x plus one बराबर जीरो, तो यहाँ से आ गया f of x plus one बराबर f of x. इसका मतलब ये एक पीरियोडिक फंक्शन है जिसका पीरियड कितना है 1, तो इसको लिखा टेन इंटू वन, तो ये इंटीग्रेशन कितना हो जाएगा 10 बाहर 0 से 1 f x into d x. अब क्या करेंगे, कुछ दे तो रखा नहीं है तो उसी को कुछ करना पड़ेगा, उसको दो पार्ट में ब्रेक करते हैं। देखो बच्चों, टेन जीरो से one by two f x into d x plus one by two से one f x into d x, ठीक है। और इसकी लिमिट को वापस जीरो से वन बाई टू लाने की कोशिश करते हैं क्योंकि यहाँ पर जीरो से वन बाई टू है, ठीक है। तो यहाँ इसको जब आप कन्वर्ट करने की कोशिश करोगे तो यहाँ से आपको देखो बच्चों क्या मिलेगा, इस x को रिप्लेस करो किससे, t plus one by two से, क्यों, ताकि तब ये वन बाई टू होगा तो जीरो हो जाएगा और जब जीरो होगा तो वन बाई टू हो जाएगा। तो आपका इंटीग्रेशन बच्चों ऐसा दिखाई देगा, देखो टेन टाइम जीरो से one by two f of x, और इसकी लिमिट भी यही हो जाएगी, और ये बन जाएगा f of x plus one by two, ठीक है, इंटू डी एक्स, जिसका मान कितना दे रखा है हमें तीन, इन दोनों का सम कितना दे रखा है तीन, ये यहाँ पे पुट कर दिया और इसको इंटीग्रेट कर दिया। सो टेन इंटू एक्स तीन एक्स और लिमिट जीरो से one by two, zero put करेंगे तो जीरो आएगा, तो सीधा वन बाई टू पुट कर दो, सो थर्टी बाई टू, ठीक है ना, और थर्टी बाई टू आपका सही आंसर कितना हो जाएगा बच्चों यहाँ पर फिफ्टीन, इसका सही आंसर होगा फिफ्टीन, ठीक है। कोई डाउट नहीं होना चाहिए मेरे हिसाब से। चले आगे, चलिए देखिए that is question number two क्या है। देखिए क्वेश्चन नंबर टू में इसको इंटीग्रेट करना है, ऐसा तो हमने बहुत बार किया होगा बच्चों, एक्सप्रेशन बाई एक्सप्रेशन, सबसे बड़े वाले को बाहर निकालो, x की पावर तेरह बाहर आएगा, x की पावर बावन, बावन से इसको डिवाइड कीजिए, एट डिवाइड बाई x की पावर फिफ्टी टू, ये बन जाएगा nine plus thirteen divide by fifty two, ये बन जाएगा फोर्टीन, ये तो बन गया ऊपर, नीचे क्या बच्चा बच्चा बच्चों वन प्लस तेरह को बाहर निकाला वन अपॉन एक्स की power eight, thirteen minus five eight plus one upon x की power thirteen into d x. समझ में आ गया होगा बच्चों क्या करना है आगे। नीचे वाले को टी मानिए, One plus one upon x की power eight plus one upon x की पावर थर्टीन को टी मान लिया, तो ये zero minus eight upon x की power nine minus thirteen upon x की power fourteen into d x बराबर डी टी। तो कितना आ जाएगा बच्चों, देखिए ऊपर वाला तो बन गया माइनस का डी टी और नीचे वाला बन गया पावर में भी है कुछ फोर, टी की पावर फोर। इसको इंटीग्रेट कर दीजिए बच्चों, क्या आ रहा है देखिए, माइनस टी की पावर फोर माइनस फोर, तो ये आएगा one upon minus three plus हो जाएगा divide by t cube. T cube की वैल्यू वापस पुट कर दें तो देखिए कितना आ रहा है बच्चों, वन बाई थ्री। इसमें वापस एलसीएम ले लेना तो ये बनेगा x की पावर थर्टीन प्लस x की पावर फाइव प्लस x की पावर वन, x की पावर नहीं सिर्फ वन, डिवाइड बाई इसकी पावर थ्री डिवाइड बाई x की पावर थर्टीन की power three, that will be x to the power thirty nine. तो ये आपका क्या आएगा आंसर, ऐसा ही दिया है बिल्कुल। देखो x की पावर थर्टीन, यहाँ b दिया है, यहाँ c और यहाँ a। देखो बच्चों a की जगह पे कितना आ रहा है इसका कोएफिशिएंट वन, a बराबर वन, b बराबर कितना आ रहा है डिवाइड में तीन और पावर में कितना आ रहा है तीन। ये a, b और c के मान है, सबका सम करेंगे तो हमारा जो फाइनल आंसर आएगा बच्चों वो कितना आएगा सेवन। इसको लिखेंगे किससे, जीरो सेवन से। ये आपका दूसरा क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है देखिए। क्वेश्चन नंबर थ्री के अंदर आपको बोला गया है कि एफ एक्स एक पॉलिनोमियल है डिग्री पांच का with real coefficient such that this will be equal to zero has eight real roots. तो देखो बच्चों एफ ऑफ मॉड एक्स के आठ रियल रूट है ना, तो इसके चार रूट तो आएंगे जीरो के इधर और चार रूट आएंगे उधर। कैसा भी ग्राफ मान लीजिए, मान लेते हैं कि, कि क्यूबिक पांच डिग्री का जो पॉलिनोमियल वो ऊपर से आ रहा है तो उसके चार रूट तो आपके इधर ही होंगे, ठीक है ना। कितने, एक दो तीन चार। इसके बाद में क्योंकि ये पांच डिग्री का क्यूबिक पॉलिनोमियल है, ठीक है, तो इस ये यहां तक जाएगा और इसके बाद में इसकी जब सिमेट्रिसिटी लोगे तो इसके टोटल कितने रूट आ जाएंगे, आठ। ऐसा क्यों होगा बच्चों, समझ में आ गया? क्योंकि इसके आठ रूट तभी पॉसिबल है जब चार रूट कम से कम इसके इधर आ जाए, नहीं तो आठ रूट पॉसिबल नहीं है, ठीक है। अब देखिए क्योंकि हमने इस ग्राफ को ऊपर से शुरू किया था और और डिग्री के पॉलिनोमियल की रेंज क्या होती है बच्चों, ऑल रियल नंबर, तो सीधी सी बात है कि ये कहाँ से आया होगा, नीचे से आया होगा, और नीचे से आया होगा तो, तो इसका एक रूट इधर भी हुआ होगा। ये तो किसका ग्राफ है, ये तो है एफ ऑफ एक्स का, और एफ ऑफ मॉड एक्स के ग्राफ की अगर बात करें तो इसकी इमेज आ जाएगी। इसकी इमेज आने का मतलब ये पार्ट तो आपका इधर रिपीट होगा, फिर ये पार्ट यहाँ आएगा, फिर ये पार्ट आपका इधर आएगा, ठीक है, यहाँ तक पहुंच गए। इसके बाद वापस ऐसे जाएगा, तो ये एक रूट, दो रूट, तीन रूट और चार रूट, और ये वापस ऊपर अनंत तक, तो चार उधर और चार उधर, इसके तो हो गए आठ रूट। और अगर एफ एक्स की बात करें तो उसके होंगे देखो बच्चों पांच रूट, एक दो तीन चार और पांच, उसके होंगे पांच रूट। ठीक है, तो आपसे ये पूछा है कि एफ एक्स के कितने रियल रूट्स होंगे, तो बिल्कुल पूरे के पूरे पांच कैसे होंगे, रियल रूट। जीरो फाइव से इस आंसर को लिखा जाएगा। ठीक है बच्चों, बहुत सिंपल क्वेश्चन था, बस थोड़ा ध्यान करने से करना था। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर फोर, देखिए क्या है, इसके नंबर ऑफ सॉल्यूशंस के बारे में बात कर रहे हैं। तो देखिए कैसे करेंगे, इंटीग्रेट कर लीजिए इसको। ये आएगा बच्चों x plus x, इसका इंटीग्रेशन कितना होगा, log t into t minus one upon t into t का इंटीग्रेशन इंटू डी टी। इसमें लिमिट पुट करनी है कहाँ से कहाँ तक, जीरो से x तक। तो इसमें तो पुट कर दो बच्चों x plus x log x, यहाँ कितना आएगा, t से t cut जाएगा, ये माइनस एक्स आ जाएगा और बराबर एक्स स्क्वायर बाई थ्री। ठीक है, इस x से ये x गया, एक x से एक x भी चला जाएगा, सो लॉग x बराबर x बटे तीन। क्यों? क्योंकि देखिए x का मान जीरो नहीं हो सकता, तो आप काट सकते हो। इसके बारे में अगर बात करें तो देखिए लॉग x का ग्राफ तो आप सबको पता होगा बच्चों कैसा होता है, ऐसा y बराबर x by three origin से पास होने वाली लाइन होगी। लेकिन देखिए अब आप इस लाइन को ऐसे भी बना सकते हो और ऐसे भी बना सकते हो। अगर ऊपर से चली गई तो zero number of real roots और नीचे से गई तो दो नंबर ऑफ रियल रूट। तो कौन सा होगा कैसे पता चलेगा, वैल्यूज से पता चलेगा बच्चों। देखिए x बराबर वन पर ये कितना है बच्चों, जीरो, और इस x बराबर वन पर इसका मान है एक बटे तीन। तो ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, दोनों पॉसिबिलिटीज यहां तक। तो आगे चलते हैं, x बराबर e, e पर इसका मान कितना होगा बच्चों, वन, और ये कितना होगा e बाई थ्री, ये वन से कम होगा। इसका मतलब क्या हुआ, ये ऊपर होगा और ये नीचे होगा, और ये नीचे होगा तो ये केस खारिज हो गया, ये खारिज हो गया मीन्स हमारा जो केस होगा वो ये होगा। और सीधी सी बात है कि लीनियर ऊपर जाएगा लॉग से, ये तो हम सबको पता है, लॉग से लीनियर ऊपर जाएगा तो दोबारा भी कट करेगा, तो एक रूट यहाँ पर आएगा और दूसरा रूट यहाँ पर, और इस तरीके से इसके टोटल नंबर ऑफ सॉल्यूशंस कितने आएंगे बच्चों, दो। तो ये आपका इसका हलों की संख्या हो गई जीरो टू। ठीक है, आगे बात करें क्वेश्चन नंबर फाइव, देखिए क्या है। क्वेश्चन नंबर फाइव के अंदर आपको बोला गया है कि एफ रियल वैल्यूड फंक्शन है आर से आर में, तो इसका मान किसके बराबर होगा। देखो मान लेते हैं कि एफ ऑफ एक्स टी है, कितना है टी, तो एफ इनवर्स टी कितना हो जाएगा बच्चों, एक्स, और एफ इनवर्स माइनस टी कितना हो जाएगा बच्चों, माइनस एक्स। ठीक है, यहां पर देखिए रूल लगाते हैं, कौन सा, किंग रूल लगा देते हैं इसके अंदर। तो देखो बच्चों कितना आएगा, एफ इनवर्स आई, इसको आई मान लिया और किंग रूल लगा दिया तो कितना आ जाएगा बच्चों, आई बराबर वन माइनस एक्स से one plus x. F inverse king rule में क्या करते हैं, lower limit plus upper limit, ये और ये मिलके कितना हो गया, ये और ये मिलके हो गया आपके पास में टू, ठीक है, और साथ में करेंगे माइनस टी, तो ये हो जाएगा टू माइनस टी, ठीक है ना, f inverse two minus t, ठीक है। अच्छा यहाँ पर देखिए इसको हमने एफ ऑफ एक्स को हमने टी माना, ठीक है, तो ये तो बन गया टी, और एफ ऑफ माइनस एक्स कितना हो जाएगा बच्चों, अच्छा इसको टी माना तो एफ ऑफ माइनस एक्स कितना होगा, इसको देखो, ठीक है ना, इसको रहने दो, एफ ऑफ एक्स को टी माना तो एफ ऑफ माइनस एक्स बच्चों कितना होगा, two minus t, two minus t, तो माइनस एक्स कितना हो जाएगा बच्चों, माइनस एक्स हो जाएगा आपका f inverse two minus t, ठीक है। अब देखो यहाँ पर f inverse two minus t, इस इंटीग्रेशन को और इस इंटीग्रेशन को अगर ऐड कर दें तो टू आई बराबर कितना आएगा, f inverse t plus f inverse two minus t, तो एफ इनवर्स टी कितना था बच्चों, x, plus f inverse two minus t कितना था, माइनस एक्स। इसको इंटीग्रेट करना है कहाँ से कहाँ तक, किसी भी लिमिट से वन माइनस एक्स से लेकर के वन प्लस एक्स तक, तो ये कितना हो गया बच्चों, जीरो, और जीरो हो गया तो इसका आंसर कितना आ गया, जीरो, ठीक है। अच्छा जीरो कैसे आ गया, क्योंकि जीरो का इंटीग्रेशन तो क्या होता है, कांस्टेंट होता है, ठीक है। लेकिन देखिए आपको दे रखा है यहाँ पर क्या कि एफ ऑफ, जैसे अगर हम इसके अंदर बात करें, ठीक है, कि x को जैसे जीरो पुट कर दें, ठीक है, तो लोअर लिमिट और अपर लिमिट भी क्या हो जाएगी, सेम हो जाएगी, ठीक है। x बराबर जीरो पर लोअर लिमिट और अपर लिमिट सेम हो जाएगी और सेम आ जाए। और वैसे देखिए कि इन दोनों फंक्शन का सम जीरो हो गया और सम जीरो हो गया तो इसका इंटीग्रेशन भी कितना हो जाएगा, जीरो, ठीक है। तो इसका आंसर आएगा आपका जीरो जीरो, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स। इसको इंटीग्रेट करना है। देखिए बच्चों इसको कैसे इंटीग्रेट करेंगे, I N recursive relation निकालना है हमें, ठीक है। एक काम करते हैं, x को साइन थीटा पुट कर लेते हैं, तो देखिए I N बराबर होगा जीरो से pi by two sine to the power n theta, ठीक है ना, x को साइन थीटा पुट किया, one minus sine square theta cos square theta, तो ये बन जाएगा कॉस थीटा, और डी एक्स भी बनेगा आपका cos theta into d theta. बच्चों इसको लीजिए पहल, दूसरा फंक्शन और इसको लीजिए पहला फंक्शन, ठीक है, और इसको क्या कीजिए, इंटीग्रेट। तो देखिए I N कितना आ जाएगा बच्चों, I N आ जाएगा हमारा, इसको इंटीग्रेशन किया तो इसको इंटीग्रेशन के लिए इसको टी पुट करेंगे तो इसका इंटीग्रेशन आ जाएगा कॉस थीटा तो एज it is रहेगा पहला फंक्शन तो, और इसका इंटीग्रेशन आ जाएगा sine to the power n plus one theta divide by n plus one. इसमें वैल्यूज पुट कर देंगे जीरो से पाई बाई टू तक, माइनस इसका इंटीग्रेशन और उसका डिफ्रेंशिएशन, ठीक है। तो देखिए इसका इंटीग्रेशन कितना आएगा, इसका इंटीग्रेशन तो वापस यही आएगा sine to the power n plus one theta divide by n plus one, ठीक है, ये तो इंटीग्रेट हो जाएगा। कॉस थीटा का डिफ्रेंशिएशन कितना होगा बच्चों, कॉस थीटा का डिफ्रेंशिएशन होता है माइनस साइन थीटा और इंटू डी थीटा। देखिए पाई पाई टू पुट करेंगे तो ये जीरो हो जाएगा, जीरो पुट करेंगे तो ये जीरो हो जाएगा, तो ये पार्ट तो जीरो हो जाएगा, तो I N आ जाएगा आपका कितना, I N बराबर माइनस माइनस प्लस, और ये इंटीग्रेशन आपका जीरो से पाई पाई टू और साथ में आएगा आपका कितना, माइनस माइनस प्लस हो गया, sine to the power n plus two theta, इसको लिखना बच्चों sine to the power n theta into sine square theta, जो बन जाएगा आपका one minus cos square theta, ठीक है, divide by n plus one, ठीक है। इसको देखिए फर्दर क्या लिखेंगे, I N बराबर sine to the power n theta into cos square theta, इसको क्या लिख सकते हो, वापस I N लिख सकते हो। तो इस इंटीग्रेशन को तो ऐसे ही रहने देना, sine to the power n theta divide by n plus one, और ये बन जाएगा वापस माइनस का I N divide by n plus one. इसको इधर ले आना बच्चों, तो ये कितना बन जाएगा, ये बन जाएगा two time I N, two time नहीं, I N इधर पावर है वन और इधर से आएगा one upon n plus one, ठीक है, बराबर sine to the power n theta into d theta divide by n plus one. बच्चों इसका तो आप सबने किया होगा रिकर्सिव रिलेशन, ठीक है। इसका जब आप रिकर्सिव रिलेशन निकालते हो, अगर नहीं किया है तो वापस आपको इसी तरीके से करना है जैसे हम लोग आ, हम लोगों ने अभी इस तरीके से किया है, ठीक है। तो फाइनली जब आप देखेंगे जैसे यहाँ से आपका टू प्लस एन आ रहा है, ठीक है ना, I N का अगर कॉफिशिएंट देखेंगे टू प्लस एन, ठीक है, तो ये इधर वाला आपका कन्वर्ट हो जाएगा किसके अंदर, I to the power n minus two, और साथ में ये आएगा आपका एन माइनस वन में कन्वर्ट होगा, ठीक है। ये आप लोगों को करना है जैसे हमने इस तरीके से इसको किया है। तो देखिए फाइनली अपने को क्या मिलेगा, अपने को मिलेगा यहाँ से I N divide by I N minus two बराबर n minus one divide by n plus two. Limit n tending to infinity, n को कॉमन लेके काट देंगे तो ये आएगा one minus zero divide by one plus zero, और हमारा फाइनली आंसर आ जाएगा that is one, ठीक है। सो जीरो वन से इसके आंसर को लिखा जाएगा, ठीक है। आगे बात करते हैं आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन, और that is question number seven. देखिए कैसा डरावना सा क्वेश्चन दे रखा है, लेकिन जो डरावना होता है वो उतना ही इजी होता है। बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं हम, बिल्कुल।
वन प्लस एक्स, देखिए नीचे वाले में से, इसमें से और इसमें से x की पावर फाइव को कॉमन लेना, x plus one, लेकिन सिर्फ x की पावर फाइव, इसको दो पार्ट में ब्रेक कर देना, x की पावर फाइव और x की पावर फाइव। इसमें से भी वही काम करना है, x की पावर फोर को अलग, टू टाइम x की पावर फोर को अलग। तो क्या बचेगा देखो बच्चों, x की पावर फाइव और x की पावर फोर में से x की पावर फोर कॉमन लेंगे तो ये बनेगा कितना, x plus one. फिर अगले में से टू एक्स की पावर फोर, इसमें से टू एक्स क्यूब कॉमन आएगा बच्चों, अंदर बनेगा x plus one. फिर वापस आगे देखोगे टू एक्स स्क्वायर कॉमन आएगा, x plus one, ठीक है ना। फाइव फोर के बाद थ्री, थ्री के बाद में टू एक्स स्क्वायर, आप चेक कर सकते हो, x की पावर फाइव प्लस x की पावर फाइव, x की power four plus two time x की power four, two time x cube plus two time x cube, four time x cube, ठीक है ना। Two x square, three x square चाहिए तो इस बार x कॉमन आएगा, x plus one, three x square आ जाएगा प्लस x, आगे एक फैक्टर और आ जाएगा x plus one. तो देखिए x प्लस वन का फैक्टर सब में आ गया, तो x प्लस वन का फैक्टर यहाँ से कॉमन आकर के क्या हो जाएगा आपका, कट जाएगा किससे, इससे। ऐसे ही आगे देखो फिर से x की पावर फाइव प्लस x की power two time x cube और प्लस किसको लें, x को, इसको एक साथ कर लो, प्लस x की power four plus two x square plus one, इसको एक साथ कर लो। तो देखिए फिर से यहाँ से क्या कॉमन आएगा, x, ये बनेगा x की power four plus two x square plus one, तो ये बनेगा x स्क्वायर प्लस वन का होल स्क्वायर, और ये भी बनेगा आपका x स्क्वायर प्लस वन का होल स्क्वायर। तो क्या आया बच्चों, x स्क्वायर प्लस वन का होल स्क्वायर कॉमन और साथ में आ गया x प्लस वन। अब देखो बात करते हैं, ये हमने इसको सिंप्लीफाई किया अभी तक तो, ठीक है ना, नीचे वाले को सिंप्लीफाई करने के बाद में ऊपर वाले को सिंप्लीफाई करते हैं, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करो तो आपको मिलेगा वन प्लस एक्स स्क्वायर का whole square minus x square plus x square divide by one plus x square का होल स्क्वायर और साथ में x प्लस वन, ठीक है। पहले इससे ये कटेगा, फिर this by this, तो इससे ये कट जाएगा और फाइनली बचेगा आपके पास one upon x plus one. तो ये जो इतना बड़ा एक्सप्रेशन दे रखा है घुमा फिरा करके, ये सिर्फ आपका क्या है, integration of integration of one upon x plus one into d x. कर सकते हो बच्चों इंटीग्रेट, क्या आएगा, L N x plus one, इसमें वैल्यूज पुट करनी है कहाँ से कहाँ तक, 99 से 3 तक। तो कितना आएगा बच्चों देखो, एल एन हंड्रेड Minus L N four, so there will be equal to L N twenty five. इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर देखो बच्चों, ई होता है 2.7, ई स्क्वायर होता है 7 पॉइंट समथिंग, ई क्यूब निकालेंगे तो आएगा 19 पॉइंट समथिंग, इसको 2.7 से मल्टीप्लाई करोगे और ई की पावर 4 निकालोगे तो बहुत ऊपर चला जाएगा, 1938 से भी ऊपर चला जाएगा, 42 43 पॉइंट कुछ आएगा। तो 25 कहाँ लाई करेगा, इन दोनों के बीच, और इन दोनों के बीच में जितने भी नंबर्स है, ठीक है, उनका जब ग्रेटेस्ट इंटीजर निकालोगे तो आपका आंसर कितना आएगा बच्चों, 3। क्यों? क्योंकि लॉग ई क्यूब का आंसर 3 आता और लॉग ई की पावर 4 का आंसर 4 आता, तो इसके बीच के जो नंबर है उनका आंसर 3 से 4 के बीच में आएगा और उसका आंसर कितना आएगा, 3। और आपका जो सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर वो कितना हो जाएगा बच्चों, जीरो कॉमा जीरो थ्री से उसको रिप्रेजेंट किया जाएगा। ठीक है, तो ये था हमारा इस पेपर का सॉल्यूशन। आप सब लोगों ने अच्छी तरीके से देखा होगा, नहीं देखा है तो अच्छी तरीके से देखिए। जो भी जिस भी क्वेश्चन में डाउट रहा हुआ हो तो उसको आप आके डिस्कस कर सकते हैं। Okay, thank you very much.